यार ये युनज़िफून क्या होता है पता है आपको?
नहीं, मुझे नहीं पता, ये इंग्लिश में इसका ट्रांसलेशन लिखा है दे ब्लीड।
दे ब्लीड, ये देखें जरा, सुन ले क्या है,
ينزفون.
युनज़िफूना,
ينزفون.
दे ब्लीड। अगर हम इसको खाली ब्लीड कर दें तो क्या मतलब बनता है जी?
ينزف.
युनज़िफ, ठीक है, ब्लीडिंग, युनज़िफ कहते हैं ब्लीडिंग को, ठीक है। अच्छा, quran में जैसा कि मैंने पहले बताया था <clears throat> सब लोगों को कि quran कुछ बातें और करता है जिसकी quran में डिफरेंट तरीके से बयान की गई हुई हैं। हम बात करते हैं quran की सूरह अल-वाकिया की। शाहिद भाई, शाहिद भाई, शु-, सूरह अल-वाकिया के अंदर quran क्या कहता है जरा देखिएगा, बड़ी मजेदार बातें करता है। वो कहता है इन लोगों पर, जन्नतियों पर गर्दिश करते रहेंगे वो लड़के जो सदा इसी तरह रहेंगे। साहिल साहब, कुछ, कुछ लड़के हैं जो जन्नत में घूमते फिरते रहेंगे मुसलमान लोगों के ऊपर।
ओ हो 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 हो, ये क्या नया मसला है अभी?
हाँ सर, ये नया मसला आपको दिखाने लगा ना, मैंने कहा था ना, ये गर्दिश करते रहेंगे जो सदा इसी तरह रहेंगे। अच्छा, आबे हूर की सुराहियां और शराबे खास लेके, ठीक है, वो आबे हूर की सुराहियां लेके फिरेंगे और शराबे खास लेके फिरेंगे, ठीक है जी। अच्छा, ना तो इनके सरों में कोई गर्दानी होगी और ना ही बहकेंगे। अच्छा, ये जो बहकेंगे का लफ्ज इन्होंने लिखा है ना, वो इन्होंने ट्रांसलेशन दी है युनजिफून की। अच्छा, युनजिफून का वर्ड होता है ब्लीडिंग, मैंने अभी आपको दिखाया।
हाँ।
युनजिफून होता है ब्लीडिंग, दे ब्लीड।
ينزفون.
यहां पे अगर हम देखते हैं तो युनजिफून की इन्होंने क्या ट्रांसलेशन दी है, बहकेंगे।
अच्छा, इधर युनज़िफ़ून है और वहाँ यंज़िफ़ून है, शायद इसका तो नहीं डिफरेंस है?
सेम वर्ड है, सेम वर्ड है युनजिफ। आप अरबिक स्पीकर किसी के पास चले जाएं, उसे बताएं जी युनजिफ का मतलब क्या होता है, ठीक है, तो वो आपको ये बताएगा। जब आप कहते हैं ना इंटॉक्सिकेटेड, ठीक है, तो उसके लिए आता है सकरान, उसके लिए वर्ड है सकरान।
हम्म।
सकरान का मतलब होता है ड्रंक, बहकना, ठीक है, कि ना तो उनके सरों में कोई दर्द होगा, ठीक है, और सरों में दर्द, ठीक है, और ना ही वो
يصدعون.
हाँ।
बहकेंगे, यानी कि ड्रंक होंगे। ये देखें ना इंग्लिश में क्या है, इंटॉक्सिकेटेड, ठीक है। इंटॉक्सिकेटेड के लिए जो अरबिक का वर्ड है वो क्या होता है जी, वो होता है सकरान।
मैं आपको ये दिखा देता हूं ताकि किसी को कोई शक ना रहे। ये देखें, ये सकरान है,
سكران.
ठीक है, इंटॉक्सिकेटेड,
سكران.
ठीक है। इसके हम मुख्तलिफ अदर लफ्ज़ ले लें, मखमूर, सकरान, समिल, मसमन, कोई भी युनजिफ के करीब करीब भी नहीं जा रहा। अच्छा, अब quran कहता है कि जन्नत में आपके पास कुछ लड़के होंगे जो कि मोतियों की तरह घूम फिर रहे होंगे, मोतियों की तरह। अच्छा, इस आयत की आपको तफहीम कौन देता है? दी अंडरस्टैंडिंग ऑफ quran, तफहीम, ठीक है, मारूफ दावा। अच्छा, इसके अंदर 56:17 पे अगर हम चलें, अनस और सुमरा बिन जुनाब, according to which the prophet said that the children of the polytheist will be the attendants of the people of the paradise. ये जो मोतियों की तरह लड़के हैं जो फिर रहे होंगे, जो आपको शराबें फैला रहे होंगे, जो आपको शराबें पिला रहे होंगे, this impulsive boys who will enter and ever remain and stay the immortal youth, ये कौन है sir?
Children of the polytheist.
Sir आपकी औलाद
हम्म।
सर,
अच्छा।
जिनको खून भी नहीं आएगा। जब आप खुद ही सोच लें आप क्या करेंगे तो उनको खून नहीं आएगा। मैं कुछ कहना नहीं चाहता। वो कहते हैं जनाब ये चिल्ड्रन ऑफ द पॉलिथियस्ट हैं, वो लोग जो कि पॉलिथियस्ट हैं, आप, मैं, हमारे बच्चे हैं ये, ठीक है।
उनको अटेंडेंट्स बना दिया जाएगा, वेटर।
उनको जन्नत में फॉर एवर के लिए अटेंडेंट बना दिया जाएगा। आप देखें सर, जन्नत में जो बच्चे हैं हमारे, आपके क्रिश्चियंस के, जूस के, हिंदुओं के, एग्नोस्टिक्स के, एथियस्ट के, वो जन्नत में मुसलमान लोगों की खिदमत गुजारी करेंगे इटर्निटी के लिए। कौन से बच्चे? जो अपनी मैच्योर एज को पहुंचने से पहले मर चुके हैं।
ओ हो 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 हो।
सर ये islam सिखाता है। लिहाजा एक मोमिन जो सच्चा मोमिन है वो आपके बच्चों के साथ भी प्यार नहीं कर सकता, क्योंकि सच्चे मोमिन ने ये पढ़ा हुआ है और वो जानता है कि क्या लिखा हुआ है। हम कुछ डिफरेंट ओपिनियंस पढ़ते हैं इसके ऊपर। बाज उलमाए दीन कहते हैं कि ये बच्चे जो हैं, हमारे बच्चे, वो जहन्नम में सड़ेंगे। If you see them you would think them as scattered pearl.
Means if you saw them they will be tending to the master's need. There are so many of them. Their faces are so bright. वो बहुत गोरे चिट्टे लोग हैं, पर्ल्स की तरह फैले हुए हैं और वो बहुत ब्यूटीफुल। इब्ने काइम अल जोजिया कहते हैं Allah likens them to the scattered pearl because of their whiteness. वो बहुत चिट्टे गोरे और बेहतरीन तरीके से होंगे और साफ सुथरे होंगे। इंडिकेट्स कि वो कभी आइडल नहीं होंगे, वो हर वक्त काम करते रहेंगे। साहिल साहब,
हम्म।
वो हर वक्त काम करते रहेंगे, हर वक्त जन्नत के लोगों के लिए लगे रहेंगे, पर्ल्स की तरह लगे रहेंगे हर वक्त। अच्छा जी, it was narrated by Salma the children of the mushrikeen are the servant of the people of paradise. मुशरिकीन के जो बच्चे हैं वो पीपल ऑफ द पैराडाइज होंगे। They have no good deeds which they will not be rewarded and no bad deeds for this they will not be punished. तो उनकी कोई डीड्स नहीं है, अच्छी भी बुरी भी, लिहाजा ना तो वो पनिश किए जा सकते हैं ना ही वो रिवार्ड किए जा सकते हैं। लिहाजा वो जन्नत में जन्नतियों को
सर्व करेंगे।
सर्व करेंगे। शेखुल islam साहब कहते हैं there is no basis for this opinion. अब ये कौन है? ठीक है, उन्होंने अल-काइम अल-जोजिया को झुटलाते हुए, हाँ तैमिया, ठीक है, क्योंकि वो कहते हैं हदीस नरेट करती है concerning that can not be proven and it is said the boys are created from Allah, it is can not be proven.
ये इब्ने तैमिया है।
Okay, the final view in which is favoured by Sheikh Ibn Taymiyyah, may Allah was asked about these boys, they are children of the people of the paradise. Replied, the boys who will go around among people of the paradise are among those who are created for paradise. तो एक ओपिनियन ये भी है कि ये स्पेशली क्रिएट ही किए गए हैं पैराडाइज के लिए, जिस तरह हूरें क्रिएट की गई थी उस तरीके से ये क्रिएट किए गए हैं। ठीक है जी, लेकिन कोई ऑथेंटिक चीज नहीं है। अच्छा, ऑथेंटिक ऑथेंटिसिटी के लिए हम एक और जगह पे जाते हैं। Will the children who die young will go to paradise और हेल? अच्छा जी, यहाँ पे क्या आता है जी, इब्ने कतीर कहते हैं with regards to the children of the believers there is no dispute among the scholar Al Qaeda and etcetera etcetera and humbly narrated there is no dispute concerning the fact that the that they will be among the people of paradise. कि जो बच्चे होंगे मुसलमानों के वो तो पैराडाइज में जाएंगे। ठीक है, अच्छा अच्छा आगे चलते हैं। People will be on the paradise. अच्छा, Qurtubi said they will be in the paradise. ठीक है, मुख्तलिफ लोगों ने कहा जी बच्चे मुसलमानों के पैराडाइज में होंगे। They will be in paradise. Some of them said uh, the reason why I said that because paradise is ultimate destiny for the people of Al-Araf. अच्छा, the evidence dalil, the sunnah of the Prophet, that the Prophet blessing saw the children of the Muslims and the children of the Mushrikeen, narrated by Bukhari. अच्छा, my parental uncle told me, I said to the messenger of Allah, who will be in paradise? He said, Prophet will be paradise, martyrs will be paradise, infants will be paradise, and baby girls who were buried alive will be in paradise. ठीक है जी।
अच्छा सेकंड दलील। My brother and I came to Prophet and said that our mother had died during the Jahiliyyah. यानी कि वो अभी वो जो मदर थी वो अभी तक नॉन MUSLIM थी। And that she had honored her guest and upheld ties of kinship, but she had buried alive a sister of our during Jahiliyyah. तो उस माँ ने साहिल भाई क्या किया था? एक बच्ची को ज़िंदा दफन कर दिया था।
हम्म।
ठीक हो गया? Who had not reached the age of puberty, यानी कि वो भी बहुत छोटी बच्ची थी। Muhammad said, the one who buried and the one who buried her are in hell unless Islam reached one who buried the child alive. So दूसरा ओपिनियन ये है कि हमारे बच्चे भी जो हैं वो जहन्नम में सड़ेंगे,
यार वो बच्ची है।
जिसको उसकी माँ ने बचपन में ही,
बच्ची है, उसकी क्या गलती है? हाँ।
एक बच्ची है जिसकी माँ ने उसको बचपन में ही ज़िंदा दफन कर दिया, वो और उसकी माँ दोनों जहन्नम में सड़ेंगे। तीसरा ओपिनियन ये आता है, according to Ibn Abbas the Prophet said Allah knows best what they have done. ठीक है, asked about the children of mushrikeen. Similar narration is said, scholar children of the mushrikeen will be the servant of the people of the paradise. तो मुशरिकीन के बच्चे जो बचपन में मर गए, या तो वो जहन्नम में हैं या वो जन्नत में हैं। और अगर जन्नत में है तो वो क्या कर रहे हैं? वो मोमिनों को के सर्वेंट्स हैं, उनको allah मियां जवान लड़कों की तरह पर्ल्स बना के फेंक देगा और वो जहन जन्नत के लोगों को पर्ल्स की तरह सर्व कर रहे होंगे। और ये वो बच्चे हैं जो कम उम्री में वफात पा गए हैं। सर समझ रहे हैं आप?
बिल्कुल। कुछ इज्जत ही नहीं है।
अच्छा, पांचवा ओपिनियन, कोई इज्जत नहीं है सर। पांचवा ओपिनियन क्या है? They will be tested in the hereafter, whoever obeys Allah will enter paradise. अच्छा, टेस्ट तो दुनिया है, अगर टेस्ट दुनिया है तो वो हेयर आफ्टर में कैसे टेस्ट हो सकते हैं? तो ये ओपिनियन तो ज़ईफ हो गया।
बिल्कुल।
तो सर बात यह है, मोहम्मद साहब इतने बिगटरी थे, मुशरिकीन के बच्चों को भी उन्होंने नहीं बख्शा कि बच्चे भी जहन्नम में सड़ रहे होंगे या फॉर एवर मोमिनों की खिदमत कर रहे होंगे।